आप सभी को जैश्री राधे कैसे आप सब आशा करता हूं अच्छे होंगे मैं आशी सक्षा में स्ट्रोविजन में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं जैसा कि आप जानते हैं आएको में नुम्रोवजिस्ट यह मेरि वीडियो इस वीडियो में मैं आपको esto coverage के बारे में बताने जा रहा हूं जितने भी हम अपने घर में만 के रखते हैं supplements रखते हैं vitamins रखते हैं कुछ भी हम किस दिशा में हमें रखने चाएई यह सारी चीजें Rice in हमारी body के लिए हमारी health के लिए या किसी भी तरह की हमें को disease है वो जल्दी से जल्दी recover हो जाए तो हमें किस best वास्तू zone में इसको रखना चाहिए सबसे पहले तो मैंने देखा है बहुत सारे घरों में लोग गलती करते हैं होने medicines जो हैं वो अपने bedroom में रखी होती हैं सब क्या करते हैं अपनी convenient के हिसाब से अपने bed के साथ ही जो table होता है वहाँ पे अपनी medicines को रख लेते हैं उसका display वहाँ पे लगा लेते हैं और कहते हैं कि हाँ आपने रात को दबाई खानी ही है या सुभा medicine लेनी ही है सो यह बहुत ही आप गलत करते हैं ऐसा आपने बिलकुल नहीं करना है अपने बैडिक रूम में आपने medicines नहीं रखनी है इससे आपको बहुत ही problems का सामना करना पड़ सकता है और सारी उमर आपकी जो medicines हैं वो आप से पीछा नहीं छोड़ेंगी आपके पीछे लगी रहेंग कि हमने meditation करनी है या हमने yoga करना है नहीं हम क्या सोचते हैं कि हमने consultation लेनी है किसी doctor की हमने medicine लेनी है और जल्दी से जल्दी हम ठीक हो जाएं पर क्या वो medicine हम सही zone में रख रहे हैं क्या वो सही दिशा में है क्या उसका हमें लाब हो सकता है क्या उससे हमारी बिमारी जो है वो हो सकती है सो उसके लिए मैं आपको यह सारी चीज़े बता रहा हूं सबसे पहले मैंने आपको बता दिया bedroom में आपने बिल्कुल भी अपनी मैड़िसेंस नहीं रखनी हैं दूसरी सथान है kitchen अपनी जो घर में kitchen में आपने medicines नहीं रखनी है, कोई भी आप देखते हैं, अगर आप घर में, आपके घर में कोई भी काम कर रहा है, कोई वरकर है, वो क्या गरता है, आपके खाने के साथ ही ट्रे में आपकी medicine भी kitchen से उठा करके ले आता है, सो ऐसा नहीं करना है, आपने kitchen में medicine ना हो, आपके खाने के समान के साथ, आपकी medicines जो हैं, वो भी बुरा परभाव डालती हैं आपकी सेहत पर, हमेशा कोई ना कोई बिमारी लगी रहती है, हमेशा बच्चे बिमार होते हैं, परिवार में, किसी ना किसी को कोई ना कोई problems जो है वो चलती रहती हैं, आप सबको पता है kitchen जो है माअन पूर्णा उसमें विराज होती है, जो है माता का आशिरवाद जो है, खाने के उपर होता है, इसलिए आप medicines को किचन में कदापी ना रखें, बिलकुल भी आप इस चीज का खास ध्यान रखें, किचन में medicines नहीं होनी चा साथ में खाने पीने का समान पड़ा होता है, और एक ही ट्रे में साथ में medicines पड़ी होती है, supplements पड़े होते हैं, vitamins पड़े होते हैं, नहीं, that is also wrong, ये भी आप गलती करते हैं, मैं आप से request करता हूँ, आप इन सारी जगाओं से अगर आपकी medicines पड़ी हैं, तो आप उठा जीए, ताकि आपको जीवन में problem ना आए, ठीक हैं, दूसरी जो बात है, आपने अब आप कहेंगे इतनी सारी जगाओं बता दी के medicines ना रखो, यहां पर medicines ना रखो, रखनी कहां पर है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ, medicines आपने अपने घर की North East जो वाल है, आपके घर क जो North East कोन बनता है, North East और North North East, दो दिशाए में आपको बता रहा हूँ, एक North East, उसी के साथ North North East होता है, ये दो जो जो हैं, इसमें आप एक अलमीरा बना करके, या एक टेबल रख करके, जैसा भी आपको suitable लगता है, वहां पर आप अपने सारे supplements, अपने medicines, अपने vitamins, minerals, आज के लोग बहुत लेते हैं, इन चीजों को आप वहां पर रखें, रेदर देन आप कहीं पर भी इनको रख देते हैं, कहीं पर भी आपकी medicine का box पड़ा होता है, नहीं, किरपया ध्यान दे, बेमारियां हमने दूर करनी हैं, हमने अपने living style के हिसाब से ही अपनी health को ठीक कर ले हों, क्योंकि ये दिशा health and immunity की दिशा होती है, आपकी health को ठीक रखने वाली दिशा होती है, इसलिए अगर आप वहां पर medicines रख देखें, तो आपकी जो health है, वो हमेशा ठीक रहेगी, दूर दूर तक बिमारियों का आप से कोई लेन दिन नहीं होगा, इसलिए आप North North East में अपनी medicines रख सकते हैं, और दूसरी दिशा मैंने आपको बताई नौर्थीस्ट, अब नौर्थीस्ट में क्यों रखनी चाहिए medicines, नौर्थीस्ट जो दिशा है ये गुरू की दिशा होती है, आप सब को मैंने अपने पिछली वीडियो में बताया हुआ है, नौर्थीस्ट जो है ये शिव का स्थान होता है, भगवान भोले नात का स्थान होता है, ओम नमस्षिवाय, भगवान भोले नात का मंत्रा आप उचारन किया कीजिए, इससे भी आपको बिमारिया जो है वो नहीं लगेंगी, और अगर आप नौर्थीस्ट में अपनी medicines रखते हैं, भगव स्थान शेव नहीं चाते कि आप बिमार हों, ओके, इसलिए उनका आशिरवाद लेने के लिए, वो सारी medicines, वो सारे minerals, वो सारी supplements हैं, जो भी आपका समान है ऐसी, वो आप नौर्थीस्ट में, नौर्थ नौर्थीस्ट में वहां रखें, आपको बहुत ही लाब होगा, बहु अपने शुरू हो गई है, इसलिए नौर्थ इसलिए नौर्थ नौर्थ इसलिए आपने अपनी medicines को रखना है, अपने supplements को रखना है, इस वीडियो को like कीजिए, comment कीजिए, अगर आपको ऐसा कोई असर नजर आता है, अच्छा result आपको मिलता है, तो मेरी वीडियो के नीचे आप message कीजिए, comment कीजिए, तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि आप feedback दे रहे हैं, और इस channel को जल्दी से जल्दी subscribe कर दीजिए, ताकि मेरी जो और सारी remedies हैं, और मैं छोटे-छोटे उपाये मैं आपको बताता रहूं, और आपके जीवन में अच्छा जो प्रभाव है, वो देखने को मिले, बदलाव आये आपके जीवन में, खुशियां आये आपके जीवन में,